Yonex Nanoray Light 18i versus Yonex Astrox 27i काफ़ी फेमस रैकेट्स बिगिनर सेक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर एंड मैंने एक्चुअली दोनों के ऊपर वीडियोस भी बनाए हैं, तो हम आज इन दोनों का कंपैरिजन वीडियो बनाने वाले हैं विद स्पेसिफिकेशंस, किन लोगों को ये रैकेट एक्चुअली ख़रीदना चाहिए, किस लिए रैकेट बना हुआ है, क्या एडवांटेजेस है, क्या डिसएडवांटेजेस हैं, with proper verdict and logical arguments as usual. Like, share, subscribe, बस इतना ही करना है। Now let's get to the video. Quickly getting into the specifications of 27i. Okay, now अब यहाँ पे लिखा है Astrox Lite 27i, head shape isometric है, वेट काफ़ी ज़्यादा हल्का रैकेट है। This is only 78 grams with a grip size of G4 अगर आप लोग देखो तो। Okay, now shaft flexibility is good as well क्योंकि इसके अंदर ये नैनो मेश न्यू टेक्नोलॉजी है। बेसिकली जो आपका शाफ्ट है ना, वो जब आप इस तरह बेंड करते हो ना, तो जिस स्पीड पे वो वापस आता है ना अपने नॉर्मल स्पेस पे, तो this actually helps when you give it a good smash वहाँ पे। अब रैकेट का बैलेंस पॉइंट हम देखें तो ये थोड़ा सा हेड हैवी के टूवर्ड्स है, which is a good thing. So if you want to go for good and powerful smashes, तब ये रैकेट आपके बहुत अच्छा काम आएगा। प्लस ये रैकेट पूरा फुल ग्रेफाइट मटेरियल से बना हुआ है, so that is a good thing again. अभी स्पेसिफिकेशंस नैनोरे लाइट 18i की। Okay, so this has a isometric head shape as well, full graphite material racket का अगेन। Now अब इसका जो शाफ्ट फ्लेक्स है ना, वो थोड़ा सा मेरे को लगता है कम है कंपेरेटिवली टू वो वाले से, बट ठीक है, इट्स नॉट दैट बैड, हल्का सा ही फ़र्क है, इतना कुछ नहीं है, बट देन येस थोड़ा बहुत फ़र्क है। बैलेंस पॉइंट रैकेट का देखो तो ये इवन है। ओके, ये ना ज़्यादा इधर है ना ज़्यादा इधर है, ये इवनली बैलेंस रैकेट है। ग्रिप साइज अगर आप इसकी देखो तो जी फोर है। वेट इसका आई थिंक 75 ग्राम से, मैंने पहले बोला नहीं बोला तो भाई 75 ग्राम से इसका। सो ये ज़्यादा लाइट वेट हो जाता है with quick movements, quick switches, quick grip switch करनी है कुछ भी, तो ये रैकेट उसमें थोड़ा सा ज़्यादा बेटर प्ले करता है। 27i का maximum string tension 30 L B S, 18i का maximum string tension 30 L B S. I would recommend अगर आप ये रैकेट लेते हो तो इसका स्ट्रिंग टेंशन 20 एल बी एस के ऊपर से ही रखना, 20 से ही थोड़ा बहुत ऊपर रखोगे ना तो ही आपको इसकी प्रॉपर परफॉर्मेंस एक्चुअली मिलेगी। Now we going to test both of these rackets, दोनों के साथ खेल के देखेंगे एंड then let's see अपने को कैसा फील होता है।
Okay, so we played, tried and everything with the racket that we usually do. Okay, so now इसके अंदर मेजर फ़र्क नहीं है, बट हाँ कुछ कुछ फ़र्क है जो कि शायद एक टाइनी पीसेस में लोगों को एक्चुअली शायद फ़र्क पड़े। But before starting with that मैं बताता हूँ नैनो रे और एस्ट्रॉक्स में एक्चुअली फ़र्क क्या है जो दोनों योनिक्स की सीरीज़ बनती है उसके लिए, ठीक है। अब नैनो रे जो सीरीज़ है ना योनिक्स की, बेसिकली उसमें जितने भी रैकेट्स होते हैं वो सारे बैलेंस पॉइंट वाले होते हैं, तो वही रैकेट्स बनाता है योनेक्स, और यही सीरीज़ में नैनो रे में ही इंक्लूड करते हैं जितने भी बैलेंस पॉइंट रैकेट होते हैं। अब एस्ट्रॉक्स सीरीज़ में ऐसा कहते हैं कि जो योनिक्स की वॉल्ट्रिक वाली सीरीज़ है, द फेमस सीरीज़, उसको रिप्लेस करने के लिए एस्ट्रॉक्स वाली सीरीज़ अभी मतलब ज़्यादा पुश होती है forward towards selling and towards people using those rackets more. But हाँ, एस्ट्रॉक्स में ये है कि जो बैलेंस पॉइंट है ना वो हेड हैवी ज़्यादा होता है, यानी कि हेड की तरफ ज़्यादा वेट होता है। तो ये दोनों सीरीज़ के बीच में बस इतना ही है, यानी कि एस्ट्रॉक्स में जितने भी मोस्टली रैकेट्स बनते हैं वो सारे हेड हैवी होते हैं, और नैनो रे में जितने भी रैकेट्स बनते हैं वो मोस्टली बैलेंस पॉइंट के होते हैं। So these rackets are equally, सिर्फ वेट में ये 75 ग्राम्स है, ये 78 ग्राम्स है, ठीक है। डिपेंड करता है अभी आप ग्रिप कैसी लगाओ, थोड़ा बहुत उस पर फ़र्क पड़ता है। अब इसके अंदर दोनों ग्रिप भी सेम है, but if you look closely तो ये 18 है जो कि मेरा रैकेट है, इसकी ग्रिप थोड़ी सी ज़्यादा मोटी है, एंड 27 है जो कि ऑल्सो मेरा ही रैकेट है, बट इसकी ग्रिप मैंने थोड़ी सी पतली लगाई है, ठीक है। तो यहाँ थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ जाता है, just how do you grip the racket. Suppose अगर ये पकड़ रहे हो तो ये वाली जो आपको एक फिस्ट बनानी पड़ती है ना टू होल्ड द रैकेट, तो वो इसमें थोड़ी कम लगती है, इसके अंदर थोड़ी सी ज़्यादा लगती है, but it's only because of the grip that we put. अब खेलने में, फील में, स्विच डायरेक्शंस, भागने में ईजी दोनों रैकेट्स हैं। बस अगर powerful smashes, attacking, aggressive game ज़्यादा है तो 27 I is the better choice. ये थोड़ा बैलेंस के लिए आप ज़्यादा डिफेंड भी उतना ही बेटर करना चाहते हो, आप अटैक भी उतना ही बेटर करना चाहते हो, क्योंकि बैलेंस पॉइंट रैकेट है ये। वहाँ पे ये रैकेट बेस्ट यूज़ है जहाँ पे आप एक मिड गेम खेलते हो, बैलेंस है, यानी कि अग्रेसिव भी उतना ही कर रहे हो और डिफेंड भी आप उतना ही कर रहे हो, तो सही है। ये ज़्यादा अगर आप कर रहे हो अग्रेसिवली अटैक, ज़्यादा ऑफेंसिव गेम है आपका, तो फिर 27 आई बेटर है, क्योंकि ये हेड हैवी है, तो स्मैशेस जितने भी दोगे, क्लियर करोगे, टॉस करोगे, तो वो सारी चीज़ें इसके अंदर बेटर होगी क्योंकि हेड हैवी है, सो पावरफुल स्मैशेस जाएंगे, and that is what offensive and aggressive players mostly want. तो 27 आई में ये एक चीज़ अच्छी हो जाती है। 18 आई भी अच्छा ही है, कोई बुरी बात नहीं है, बट बस जो मेजर फ़र्क है ना दोनों के अंदर, क्योंकि देखो दोनों ग्रेफाइट है, दोनों के अंदर ऑलमोस्ट द सेम है, 30 एल बी एस दोनों का मैक्सिमम स्ट्रिंग टेंशन है, सारी चीज़ें सेम है, सिर्फ इसका शाफ्ट थोड़ा सा लंबा है, इसका शाफ्ट थोड़ा सा छोटा है, बस उतना ही फ़र्क है, ज़्यादा फ़र्क जेन्युइनली कोई है नहीं। बस Powerful smashes, head heavy, balance point, aggressive और डिफेंसिव दोनों अगर आप बैलेंस खेलते हो तो 18 आई ज़्यादा बेटर पड़ जाता है। तो coming to the price of both the rackets, 18 i फिलहाल कुछ 1600 रुपीज़ का आपको अमेजोन पे देखने के लिए मिल जाता है एंड 27 आई वही अठारह सौ रुपये में। तो इनकी रेट्स जो है वही इतनी 1800, 1600, 1500, कभी 1400 उतनी ही चलती रहती है दोनों रैकेट्स की। थोड़ा फ्लिप होता रहता है, आई मीन अप डाउन होता रहता है, तो you will have to check it for yourself. Now I think जो डिफेंसिव एंड अग्रेसिव दोनों बेटर मिड खेलते हैं, एक तरह से बैलेंस गेम है, उनके लिए आई थिंक 18 आई ज़्यादा बेटर हो जाता है। ऑफेंसिव गेम के लिए आई थिंक 27 आई ज़्यादा बेटर हो जाता है। Other than that I don't think ज़्यादा कुछ फ़र्क है, थोड़ा बहुत शाफ्ट का फ़र्क है क्योंकि ये थोड़ा सा लंबा है और ये थोड़ा सा छोटा है। आई थिंक दैट्स इट। बाकी मोस्टली दोनों लाइट वेट रैकेट्स है, दोनों का आपको अच्छा, अगर आप एक मिड लेवल गेम खेलते हो प्रॉपर तो आपको दोनों रैकेट्स बहुत प्रॉपरली यूज़ करने में मज़ा आएगा। आई जस्ट फील मिड यानी कि जो बैलेंस रैकेट्स होते हैं मोस्टली उन लोगों को ही लेने चाहिए जो कि थोड़ा डिपेंडेंट, सेल्फ डिपेंडेंट गेम खेलते हैं, थोड़ा सा कैसे बताऊँ मैं आपको, थोड़ा ज़्यादा कंट्रोलिंग गेम खेलते हैं अपने साइड से, एंड थो, जो थोड़ा सा ज़्यादा एग्रेसिव और ऑफेंसिव खेलते हैं, जो थोड़ा सा रैकेट के वेट पे ज़्यादा रिलाई करने करते हैं for their shots when they play badminton, तो उनके लिए आई थिंक ऑफेंसिव यानी कि एक हेड हैवी वाला रैकेट जो कि 27 आई है वो उन लोग को लेना चाहिए। बाकी इसके अलावा आई डोंट थिंक दोनों के अंदर ज़्यादा कोई फ़र्क है। So I think this is it, this is what we made the video of, this is where we end the video. Again like share subscribe के साथ। So this was Nanoray 18i versus Astrox 27i। Specifications almost same है, हर चीज़ बता दी, कुछ लगे अगर बेटर कर सकता हूँ तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दिया करो। लेट मी नो ये वाला वीडियो आप लोगों को कैसे लगा। एज यू नो हमने Shuttle Passion में आज भी अब हम वहीं पे शूट करेंगे हमेशा से एज यूजुअल। नंबर डाल दिया है, रेंट एंड प्ले अकेडमी दोनों चीज़ें, so if you guys want you guys can call. And yes, ऐसे ही और वीडियोस आते रहेंगे। If you think we can do something better, comment section is always open for you guys. Again like share subscribe के साथ वीडियो एंड करते हैं। See you guys. And also Nanoray वाले रैकेट के साथ ये नैनोरे वाला योनेक्स का कवर मिलता है, एस्ट्रॉक्स के साथ योनेक्स एस्ट्रॉक्स वाला मिलता है, बट आई डोंट नो मेरे पास वो था cover but I can not find it. If I find it in previous videos B roll तो मैं वो ऐड करके दिखा दूंगा आप लोग को। So yes, you get a complimentary cover as well.